चैम्प्स, मेरा नाम है Lakshay Verma और आज हम एक पोएम पढ़ेंगे जिसका नाम है brahmarakshas. इस पोएम को G.M Muktibodh जी ने लिखा है। मुक्तिबोध जी पैदा हुए 1917 को और उनकी डेथ हुई 1964 को। मुक्तिबोध जी सिर्फ एक पोएट ही नहीं थे, वो एक क्रिटिक और एसेइस्ट भी थे। ये पोएम दो फोर्सेस के बारे में बताते हैं। पहली तरफ brahma है जो एक स्कॉलर है जिन्हें काफ़ी नॉलेज है। दूसरी तरफ राक्षस है जो डीमन है डार्कनेस का। मिथ के अकॉर्डिंग एक ब्राह्मण की ड्यूटी है कि वो नॉलेज को अपनी पूरी लाइफ लोगों में स्प्रेड करे। अगर वो ऐसा ना करे तो अपनी डेथ के बाद वो brahmarakshas में बदल जाएंगे। चलिए अब हम बिना आपका टाइम वेस्ट करे पोएम को इजी लैंग्वेज में समझते हैं। On that side of the city, near the ruins, an abandoned empty well amid deep sunken stairs in the old stale puddle. इन लाइनों का मतलब है कि पोएट बताते हैं एक जगह जो सिटी के मार्जिन पर है और क्रिएचर एक वेल में रहता है अबैंडन्ड रुइंस के बीच, और जो मैन मेड ऑब्जेक्ट्स हैं वो डिस्ट्रॉय हो रखे थे, जैसे कि एम्प्टी वेल और रुइंस। चैम्प्स, रुइंस का मतलब होता है डैमेज्ड और ओल्ड स्टेल पडल का मतलब होता है पुराना गड्ढा जो कि पानी से भरा हो। Elbows resting leans the white flower tigar tree and nearby a flashing red flower cluster. इन लाइनों का मतलब है कि पोएट बहुत सारे कलर्स की बोल्ड इमेजेस बनाते हैं जो कि शाइन कर रहे हैं डार्कनेस में। ट्रीज विटनेस है उस कर्स्ड brahmarakshas के। पोएट डेंजर को सेंस कर सकते हैं जब वो वेल के पास जाते हैं। ये डेंजर की फीलिंग क्लियरली पता चलती है उस कन्नर ट्री के रेड फ्लावर से। The black mouth of the well glances upward towards the sky's emptiness. In the emptiness of the well's thick darkness sits the gatekeeper brahmarakshas. इन लाइनों का मतलब है कि हम ये देख सकते हैं कि brahmarakshas मंत्र चैंट कर रहा है ताकि वो अपने कर्स तोड़ सके और फ्री हो सके, लेकिन उसके पास्ट के इविल्स उसका पीछा नहीं छोड़ रहे। उस एम्प्टी थिक वेल में brahmarakshas एग्जिस्ट करता है। चैम्प्स, ग्लैंसेस का मतलब होता है किसी की तरफ जल्दी से देखना। A moonbeam forget its way and its rays stagger off the walls. He thinks it worships him as a venerable knower. इन लाइनों का मतलब है कि brahmarakshas को लग रहा है कि सन, मून और स्काई उसे बाव कर रहे हैं, क्योंकि उसको लगता है कि इन्होंने brahmarakshas की सुप्रीमेसी एक्सेप्ट कर ली है। इसी वजह से brahmarakshas की एनर्जी डबल हो गई है और वो अब वापस जाता है नॉलेज को पाने। चैम्प्स मूनबीम का मतलब होता है मून की रोशनी, स्टैगर का मतलब होता है अनस्टेडिली चलना, वर्शिप्स का मतलब होता है पूजना और वेनरेबल का मतलब होता है किसी की एज, पर्सनालिटी या पोजीशन के बेस पर रिस्पेक्ट देना। Of merry eagles Russell Toynbee, Heidegger, Spengler, Sartre, even Gandhi. Obscure words dividing its resonance, each form battling its reflection, maimed, becoming an exorbitant fullness. Anguish is dear, geometry's eye constructs a moral investiture. इन लाइनों में जितने भी वर्ड्स हैं वो सब वर्ड्स को brahmarakshas चैंट कर रहा है। वो तब तक इन वर्ड्स को बोलेगा जब तक वो साउंड या अटरेंस ना बन जाए। brahmarakshas की चैंटिंग को सिर्फ टगार ट्री, फिग ट्री, फ्रूट्स और फ्लावर्स ही सुन सकते हैं। ह्यूमन सोल इन चैंटिंग को नहीं सुन सकती। पोएट भी उन ट्रीज के साथ brahmarakshas की चैंटिंग को सुन पा रहे हैं। Brahmarakshas breast fed student I so wish to be, whose pain source collected, extracted, risen I could bring. इन लाइनों में पोएट डिस्क्राइब करते हैं brahmarakshas की मैडनेस और डेथ को। क्रिएचर ने काफ़ी कोशिश करी वेल से बाहर निकलने के लिए, लेकिन फेल हो गया। पोएट विश करते हैं कि वो brahmarakshas के स्टूडेंट बन जाए और brahmarakshas के इनकम्प्लीट वर्क को पूरा करे। पोएट brahmarakshas के पेन के सोर्स को कलेक्ट, एक्सट्रैक्ट और राइज करना चाहते हैं।